सर्दियों का मौसम में पेट साफ नहीं होने का बहुत कारण हो सकता है। इससे बड़ा कारण है कब्ज की समस्या। कब्ज की वजह से पाचन क्रिया बिगड़ जाती है। इसका वजह से सिर में दर्द होता है, गैस बनना और भूख कम होना आदि समस्या दिखाई देता है। ये समस्या से परेशानी बड़ी हो जाती है। तो कब्ज से आप छुटकारा पाने के लिए कुछ घरेलू नुस्खा को अपना सकते हैं। तो इसको अपना के आप कब्ज का जो समस्या है, इससे राहत पा सकेंगे। तो आइए हम आपके कुछ घरेलू नुस्खा करके दिखाऊँगा। तो इसको बनाने के लिए पहले आप अदरक को लेना चाहिए। में vitamin A, vitamin D, iron, zinc और कैल्शियम जैसे पोषक तत्व पाया जाता है। ये भी कब्ज का समस्या को दूर करने के लिए मदद करेगा। इसके साथ साथ ये भी सर्दी खांसी को भी ठीक करने के लिए आप लोगों को मदद करेगा। तो अदरक में ऐसा पोषक तत्व पाया जाता है जो कब्ज का समस्या को दूर करने के लिए भी मदद कर सकता है। तो थोड़ा सा अदरक ले लीजिए, उसको छोटा छोटा कटिंग करके ग्राइंडर का जार में डाल दीजिए। तो अदरक में ऐसा पोषक तत्व पाया जाता है जो आपका कब्ज का समस्या को दूर करने के लिए मददगार होगा। सर्दियों का मौसम में कब्ज का समस्या ज़्यादा दिखाई देता है। तो ये कब्ज का वजह से आपका भी दूसरा बीमारी भी उत्पन्न हो सकता है। तो कब्ज का ठीक करना बहुत ज़रूरी है। तो ये तरीका एक नेचुरल तरीका है। आप इसको अपना के कब्ज का जो समस्या से छुटकारा पाने के लिए ये तरीका आप लोगों को मदद कर सकता है। तो अदरक का कटिंग हो गया, उसको आप अच्छा तरह से ग्राइंडिंग कर दीजिए। तो उसके बाद आप पुदीना को लेना चाहिए। तो इसमें menthol, protein, carbohydrate, vitamin A, copper, iron आदि पाया जाता है। इसको सेवन करने से पेट की गैस का समस्या दूर किया जाता है। ये भी आपका जो कफ को बाहर करने के लिए भी मदद कर सकता है। तो आप इसको लेना चाहिए। तो पुदीना से थोड़ा सा लेके उसको ग्राइंडर का जार में डाल दीजिए। तो उसको भी आप अच्छा तरह से ग्राइंडिंग करना चाहिए। ये भी आपका जो कब्ज का समस्या को दूर करने के लिए मदद कर सकता है। तो उसके बाद एक बाउल ले लीजिए, उसमें अदरक का पेस्ट से दो चम्मच उसमें ले लीजिए। तो अदरक का पेस्ट आपका कब्ज को समस्या दूर करने के लिए मददगार है। तो उसके बाद जो पुदीना का ग्राइंडिंग करके रखा है उससे दो चम्मच भी वो बाउल में ले लीजिए। तो कब्ज को दूर करने के लिए आप भी कुछ फाइबर युक्त फ्रूट्स को भी खाना चाहिए।
ये खाना आपको कब्ज का समस्या से भी दूर कर सकता है। तो अदरक और पुदीना को अच्छा तरह से आप मिक्स कर दीजिए। तो ये दोनों को मिश्रण करने के बाद आप शहद को लेना चाहिए। शहद में विटामिन, प्रोटीन, कैल्शियम, आयरन जैसे पोषक तत्व पाया जाता है। इसको रात में सेवन करने से ये भी आपको काफ़ी फ़ायदा देता है। ये भी कब्ज का समस्या को दूर करने के लिए आप लोगों को मदद कर सकता है। तो शहद से हाफ़ चम्मच लेके वो बाउल में डाल दीजिए। वो तीनों को आप अच्छा तरह से मिक्स कर दीजिए। ये तीनों को मिश्रण करने के बाद आप इसको सुबह खाली पेट में खाना चाहिए। इसको कुछ दिन खाने से आपका जो पुरानी वाला कब्ज का समस्या ये जड़ से ख़त्म करने के लिए आप लोगों को मदद कर सकता है। तो ये तरीका को आप अपना के कब्ज का सभी प्रकार समस्या से राहत पाइए। तो आप लोगों को मेरा वीडियो अच्छा लगेगा तो एक लाइक, एक शेयर, एक सब्सक्राइब कर दीजिए और एक कमेंट भी दीजिए।